हेलो फ्रेंट्स नमस्ते वेल्कम बैक बंस अगेन ऑन माई चैनल मैं हूँ किरन दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही जवर्दस्त मैजिकल डियावा ले करके आई हूँ जिससे आप अपने चेहरे की रंग को इंस्टेंटली निखार सकते हो पारलन में जाते हो दोस्तों तो बहुत सारे महंगे महंगे ब्लीच करवाने के लिए कहा जाता है ब्लीच कराने से हमारा स्कीन निखर जाता है लेकिन दोस्तों उसके साइड इफेक्स पे बहुत ही सारे होते हैं बहुत सारे दाने दाग धब्बे निकलाते हैं दोस्तों तो उन सब इससे बचने के कि दानेदर होता है इसलिए हमारे चीन ज्unting एक गर्स को बहुतह ज़़ा है चीनी लेकर चीनि लेकर के हैं अपने एकली स्ग्रब कर Hong something दो स्कुन करता है । अब हटा करकर कि एक पर श्क्रब कर सकते हैं अपने ने लिका अब डॉसके दोस्तों चैने के बाएं पूद्बब़ को कम करता है और अपका लिशी सिपित में चाहिए कि靠 था यह दूद्बव का रस लेना है को सब्सक्राइब निगा इसे तरह चेहरे को भी रंग निखारने में मैं बहुत ज़्यादा help करता है इसके अंदर बाय जाता है आपको पता होगा कि कोल के अंदर baking soda भी पाय जाता है salt भी पाय जाता है जो हमारे skin के लिए बहुत अच्छा होता है हमारे skin को instantly bright करता है आप इसको रोजाना तो नहीं कोंगे में लगाने के लिए इस वाले ब्लीज को लेकिन वीक में एक बार आप इसको जरूर लगाएं इससे आपके स्किन के सबी दाग दबे रिंकल्स पिंपल्स बहुत ही इंस्टेंटली कम हो जाएंगे दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे इस जीज को मिला करके आप अपने घर पे और किसी भी पाटी फंक्षन में जाने के पहले इसको आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं आप इसको आप नॉर्मली लगाएं जैसे भी आप अपने हाथों से comfortable हैं हाथों की मदद से क्योंकि हमने इसको just like scrubbage भी भी तो बनाया है क्य जैसे ब्लैक ही mmm वाइट हो जाते हैं वह सभी कम हो जाएगा फ्रेंट तो इस तरी के से लगाते ही आपको अच्छे से सर्क्लरमोयोशन में असीजन जेनली रब करना है मसाज जैसा इस तरी किसे बहुत जयादा तेज यहांते हो सकता है क्योंकि श Lewis भी सकता है स्केन बहुत ज को 5 Dos अपने हाथों से लगाने पाद 5-6 मेर तक लगा रहे दे और उसके बाद इसको निम्बू से इस इस तरह के स्कुरब करें जैसे 5-7 मिर तक आप अपने स्किन को लगा रहे दिजेगा ना तो काफि Wakari वहाइब हो जाएगा और जितने भी मताब ब्लाइक हीट शुकरा होंगे वाइट हीट सबके सब के अंदर चिपक चाहेँगे और फिर इसमें नेंबू के चिलकी के मदल से इस तरह किसी जब आप स्क्रब करोगे इसको अलके लख्यांत उसे रब करोगे तो सभी के सभी उसमें चिपक की निकल आएंगे और इस तरह के साब के स्कीन में एक इंस्टेंटली निखार आजाएगा दोस्तों बहुत ही ईजी और सिंपल सा है इसको आप ट ब्राइट और खुपसत करेगा तो बस इसको इस तरह किसे हलके हलके हांतों से कुछ देर रब कीजिए और इसको नॉर्मल वाटर से इसको वाश कर दिजिए दोस्तों पहली बार के इस्तमाल से आपको बेहत फर्क नजर आएगा आपका स्किन सॉफ्ट सॉफ्ट लगेगा कि स्किन में अलग सी ग्लो अलग सी चमक दिखेगी दोस्तों तो वीडियो कैसा लगा आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट्स करें और वेसे वीडियो देखने के लिए मारे चैनल को